दोस्तों आज हम सीखेंगे कि कैसे आप आपके घर की लाइट्स को सिर्फ छब्बीस रुपए में ऑटोमेटिक कर सकते हैं। इस वीडियो में हम सर्किट डायग्राम, कंपोनेंट्स, प्राइस के साथ सारी डिटेल्स देखने वाले हैं। इस डिवाइस का यूज़ करके घर की लाइट्स का automation इजीली हो सकता है। तो कौन सा sensor हम यूज़ करने वाले हैं, क्या है स्पेसिफिकेशंस, उसके लिए बने रहे हमारे साथ। तब तक हम आपके बिजी शेड्यूल का ध्यान रखते हुए बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं जल्दी से शुरू। चलिए सीधे देखते हैं कंपोनेंट्स रिक्वायर्ड। सबसे मेन कंपोनेंट है इसमें यूज होने वाला sensor. ये है L D R यानी light dependant resistor. ये sensor लाइट की इंटेंसिटी पर अपना रेजिस्टेंस वेरी करता है। ये आपको सिर्फ दस रुपए में मिल जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है एक triac. ये है B T one three six triac. इसमें टोटल तीन टर्मिनल्स होते हैं। ये है T one main terminal one, जहां फेज या न्यूट्रल आप कनेक्ट कर सकते हैं। ये है T two main terminal two, यहाँ पर भी फेज या न्यूट्रल कनेक्ट कर सकते हैं। और ये है G यानी गेट, इसे टैप कहते हैं। आप इसका यूज टी टू जैसा कर सकते हैं, यानी टर्मिनल टू की जगह यहाँ आप फेज या न्यूट्रल कनेक्ट कर सकते हैं। प्राइस की बात करें तो ये आपको पंद्रह रुपए तक मार्केट में मिल जाएगा। नेक्स्ट एंड फाइनल कंपोनेंट है एक दो सौ बीस किलो ओम का रेजिस्टर। एक रुपए की प्राइस में आपको दो रेजिस्टर्स मिल जाएंगे, लेकिन हमें एक की ही जरूरत है। अब सर्किट डायग्राम देखते हैं। सबसे पहले B T one three six triac ले और दो सौ बीस किलो ओम रेजिस्टर को टी टू और गेट के बीच कनेक्ट कर ले, यानी triac के सेकेंड एंड थर्ड पिन के बीच। इसके बाद L D R sensor को टी वन और गेट यानी फर्स्ट एंड थर्ड पिन के बीच कनेक्ट कर ले। Half of the connection is done. अब ए सी मेंस का प्लग ले और उसका एक टर्मिनल लाइट बल्ब से कनेक्ट करे और दूसरा टर्मिनल triac के टी वन यानी फर्स्ट पिन से कनेक्ट कर ले। बल्ब का दूसरा टर्मिनल आप triac के सेकंड यानी टी टू टर्मिनल से भी कनेक्ट कर सकते हैं या फिर टैप से भी कनेक्ट कर सकते हैं। हम टी टू से कनेक्ट करते हैं। आप चाहे तो टैप को हीट सिंक लगा सकते हैं। कनेक्शंस कंप्लीट है। अब इसकी वर्किंग देखते हैं जो काफी सिंपल है। जब तक L D R पर लाइट रिफ्लेक्ट होती रहेगी तब तक रेजिस्टेंस ज्यादा होने की वजह से बल्ब ऑफ रहेगा। जैसे ही L D R पर लाइट रिफ्लेक्ट होना बंद हो जाएगी, यानी रात के समय L D R का रेजिस्टेंस कम होने की वजह से करंट फ्लो होने लगता है और लाइट बल्ब ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। तो दोस्तों ये था automatic light using L D R. आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके कोई सवाल या सुझाव होंगे तो हमें कमेंट करना ना भूलें। अगर हमारा कंटेंट आपकी लाइफ में जरा भी वैल्यू ऐड करता है तो लाइक के साथ सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप ही को दिखेंगी। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।